Hello everyone, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज मैं आपके लेके आई हूँ parwal ki sabji। जी हाँ, parwal ki sabji बनाएंगे बहुत ही टेस्टी तरीके से, जो सबको पसंद आने वाली है। जो सब्जी नहीं खाते परवल की, वो भी उंगलियां चाट के खाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने परवल को छील के अच्छी तरह से धो लिया है और अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करेंगे। छोटे टुकड़ों में कट करने से सब्जी जो है वो बहुत ही टेस्टी बनती है। आप कोई भी सब्जी बनाएं, अगर छोटे टुकड़ों में कट करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। और इसके साथ मैंने ले लिया है आलू। तो जिस साइज़ का मैंने परवल को कट किया है उसी साइज़ से मैंने आलू को भी कट किया है। आप कोई भी सब्जी बना रहे हो, अगर आप सेम साइज़ में सब्जियों को कट करेंगे तो सब्जियां इक्वली पकती हैं, मसाले इक्वली ऑब्जॉर्ब करता है, मतलब बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है। कोई सब्जी कच्ची या पक्की नहीं रह जाती है। तो इस तरह से आप सब्जियों को काटेंगे तो सब्जियाँ बहुत अच्छी बनेंगी। अब मैंने ले लिया है एक कुकर। कुकर में डाल देंगे कुकिंग ऑयल। मैंने सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में सब्जी बहुत ही चटपटी बनती है। तो तेल के गर्म होने के बाद इसमें मैं डाल दूंगी जीरा, तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च और जैसे ही ये चटकने लगेगा इसमें हमारे कटे हुए परवल को हम डाल देंगे। और अब इसे हमें सुनहरा होने तक लो टू मीडियम फ्लेम पे कुक करना है। बहुत ज़्यादा सुनहरा मत कीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा सुनहरा होने देना है। तो इधर जब तक हमारी सब्जी भुन रही है एक मसाला बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में ले लिया है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च। हरी मिर्च आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, मैं थोड़ा कम तीखा बनाती हूँ। और इसके साथ जीरा, काली मिर्च, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, थोड़ा सा धनिया का पाउडर और हल्दी पाउडर मैंने ले लिया है। और इसमें पानी डाल के इसमें थोड़ा सा मैंने एक प्याज भी लिया है, टुकड़ों में कट करके दो चार प्याज के टुकड़े ले लिया हैं। और अब इसे हमें फाइन ग्राइंड कर देना है। यहाँ पे देखिए मसालों को मैंने अच्छी तरह से पीस लिया है और इधर हमारा जो परवल है वो भी गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब क्या करेंगे, यहीं पे हम डाल देंगे हमारा एक कटा हुआ प्याज और इसी के साथ मैं डाल दूंगी हमारे कटे हुए आलू भी। और अब डालेंगे इसमें नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और थोड़ी सी मैंने हींग डाली है। हींग पहले डालने से क्या होता है वो जल जाता है, इसलिए मैं हमेशा बीच में ही डालती हूँ हींग को। और अब इसे हमें आलू को आधे से ज़्यादा कुक होने तक इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है और बीच में चलाते रहेंगे। इसके बाद जब आलू आधे से ज़्यादा पक जाएगा तो इसमें डाल देंगे दो टमाटर और ये हमारा मसाले का पेस्ट। कटोरी में थोड़ा सा मसाला था तो मैंने दो टेबलस्पून पानी डाल के इसे अच्छी तरह से डाल दिया है। मसाला वेस्ट थोड़ी ना करना है भाई, तो डाला है। इसके साथ मैं डाल दूंगी थोड़ा सा अमचूर पाउडर और काश्मीरी लाल मिर्च। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर दीजिएगा, चाहे तो डाल दीजिएगा। कलर अच्छा दिखता है इसलिए मैं डाल रही हूँ। और अब लो फ्लेम पे हमें इसे अच्छी तरह से पाँच से छः मिनट तक ढक ढक कर भुनना है। जी हाँ, इसका भुनना बहुत ही ज़रूरी है। बीच में चलाते रहेंगे और भुनते रहेंगे।
अगर बीच में ऐसा लगे आपको कि मसाला चिपक रहा है या जल रहा है तो थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा सा पानी आप डाल के इसको चलाते रहिए। और फिर इसमें हम डालेंगे अब पानी। दो कप मैंने पानी लिया है, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मेरी ग्रेवी थोड़ी मुझे थिक पसंद है, अगर आपको पतला पसंद है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी मिला लीजिए। और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। मिक्स होने के बाद अब हम लगा देंगे कुकर का ढक्कन। जी हाँ, और अब मीडियम फ्लेम पे एक सीटी आने तक बस इसे कुक होने देना है। और जब इसका पूरा प्रेशर निकल जाएगा, ये देखिए पूरा प्रेशर अपने आप निकला है, मैंने नहीं निकाला है, अपने आप निकलने देना है। उसके बाद ढक्कन खोलने के बाद तुरंत इसी में डाल दूंगी मैं मैगी मसाला। सॉरी, मैं कुछ कैमरे में गड़बड़ हो गया था, मैं मसाला दिखा नहीं पाई, बट इसमें डालिएगा मैगी मसाला और इसे अच्छी तरह से मैश कीजिएगा। और ग्रेवी गाढ़ी करने के लिए मैं इसमें पाँच छः आलूओं को थोड़ा सा मैश कर दूंगी, इससे ग्रेवी थिक हो जाती है और सब्जी और भी अच्छी बन जाती है। तो ये लीजिए हमारी सब्जी यहाँ पे बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। मैं यहाँ पे सर्व कर लेती हूँ। इतनी ज़बरदस्त सब्जी बनी है, क्या बताऊँ। आप इसे चावल, रोटी, पूरी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ मतलब खाइए, बनाइए और पूरे परिवार को खिलाइए। और एक बार मेरी रेसिपी ट्राई कीजिए एंड एंजॉय।